हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे gyan4u YouTube channel पर। दोस्तों आज जो हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे, ये झारखंड सरकार की तरफ से गवर्नमेंट जॉब निकल के आई है। दोस्तों बहुत ही अच्छी खासी है, इसमें डिग्री लेवल और डिप्लोमा लेवल के लिए वैकेंसी निकल के आई है, सैलरी भी अच्छी खासी दी गई है। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ये दोनों जो क्वालिफिकेशन है इससे रिलेटेड जो भी रिक्वायरमेंट निकाल के आई है वो झारखंड सरकार के कौन सा डिपार्टमेंट की तरफ से निकाल के आई है, सारे डिटेल में हम लोग बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें दोस्तों। हम जल्दी चले चलते हैं और देखते हैं उसका नोटिस पे किस तरह से दिया गया है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि इसका जो रिक्वायरमेंट निकाल के आया है गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट की तरफ से निकाल के आया है। और ये गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट के तरफ से जो मैंने बताया था डिप्लोमा और डिग्री के लिए जो रिक्वायरमेंट निकाल के आई है, दो तरह के वैकेंसी है। जो डिग्री लेवल के लिए है वो प्रखंड स्तर के लिए दिया गया है और दूसरा वाला जो दिया गया है लेखा सा कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए दिया गया है। दोनों ही के लिए क्वालिफिकेशन अलग अलग है। पहले जो प्रखंड स्तर के लिए दिया गया है क्वालिफिकेशन प्रखंड समन्वयक के लिए, इसके लिए 5 वैकेंसी दिए गए हैं। ये 5 वैकेंसी को वही डिवाइड कर दिया गया है कैटेगरी वाइज, जैसे जनरल के लिए यानी कि अनारक्षित के लिए 2 वैकेंसी दिया गया है, उसके बाद पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे नहीं है, और अनुसूचित जाति के लिए 1 दिया गया है और अनुसूचित जनजाति के लिए 2 दिया गया है। उम्र सीमा इसमें जो मांगी गई है 22 से 45 के बीच में होना चाहिए, तब आप लोगों का सैलरी हो जाता है 18,000 प्रति महीना। उसके बाद दूसरा वाला जो आ जाता है लेखा सा कंप्यूटर ऑपरेटर, जो ये भी प्रखंड स्तर से ही रहेगा, इसमें भी 5 ही वैकेंसी दिया गया है और पांचों को कैटेगरी वाइज इसमें भी डिवाइड किया गया है। 2 वैकेंसी दिया गया है अनारक्षित के लिए, 2 दिया गया है अनारक्षित पिछड़ा वर्ग के लिए, पिछड़ा वर्ग के लिए इसमें 0 दिया गया है, अनुसूचित जाति के लिए 0 दिया गया है और अनुसूचित जनजाति के लिए 1 वैकेंसी है। इसमें वर्ग सीमा जो दिया गया है उम्र सीमा, ये उम्र सीमा को अलग किया गया है, 18 से 30 के बीच में होनी चाहिए और इसका सैलरी हो जाता है 10,000 पर महीना। इसमें क्वालिफिकेशन वगैरह बात की जाए तो मैं शॉर्ट में आप लोगों को स्टार्टिंग में बता दिया। इसमें जो पहला वाला प्रखंड स्तर सामयिक के लिए दिया गया है, इसमें स्नातक कंप्लीट होना चाहिए, 1 साल का एक्सपीरियंस के साथ में, जो रूरल मैनेजमेंट के साथ में होना चाहिए, या तो फिर अगर स्नातक कंप्लीट किए हैं और 1 साल का एक्सपीरियंस है इस फील्ड में तब भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। सेम इसी तरह से जो लेखा सा कंप्यूटर ऑपरेटर दिया गया है, इसमें डिप्लोमा वगैरह होना चाहिए, डीसीए वगैरह कंप्लीट होना चाहिए, जो 6 महीने के लिए कोर्स होता है, जिसमें से जनरली एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट या टाइपिंग ये सबसे रिलेटेड पढ़ाया जाता है। तो ये सबसे नॉलेज आप लोगों को है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ 12 होना चाहिए, जो कॉमर्स में होना चाहिए, कॉमर्स 12 होना चाहिए, प्लस में होना चाहिए डीसीए वगैरह, जो हिंदी टाइपिंग, इंग्लिश टाइपिंग और डीसीए, एडीसीए ये सब अगर कंप्लीट किए हैं, 6 महीने का एक्सपीरियंस है ये सब में, तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जो उम्र सीमा दी गई है कैलकुलेट करने के लिए डेट दिया गया है 1/4/2020 के आधार से ये कैलकुलेट हो जाएगा उम्र इसका। और साथ ही साथ इसमें एक अच्छी न्यूज ये भी है कि ये जो रिक्त निकाली गई है 5-5 वैकेंसी, 10 वैकेंसी टोटल दिए गए हैं, ये आगे चल के घट बढ़ भी सकती है, सिचुएशन के आधार से डिपेंड करेगा, ये बढ़ भी सकता है घट भी सकता है।
आवेदन प्रक्रिया जो दिया गया है इसका अंतिम तिथि वगैरह डेट जो दिया गया है 5/6/2020 से पहले हो जाना चाहिए। यहाँ पे दिनांक दिया गया है 5/5/2020 से प्रारंभ होकर 5/6/2020, यानी कि पूरा पूरी एक महीने का टाइम दिया गया है। इसको अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन करना होगा, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए वहाँ पे मिल जाएगा। apply rdd.jharkhand.gov.in से इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये गवर्नमेंट झारखंड का पोर्टल है जहाँ से रजिस्टर करके अप्लाई कर सकते हैं। छोटा सा ही एक नोटिस निकल के आया है, डेट वगैरह मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग से बता दिया, क्वालिफिकेशन बता दिया, सैलरी बता दिया, वैकेंसी कितनी है ये सब बता दिया। यही एक छोटी सी नोटिस निकल के आई है दोस्तों। अगर आप लोग क्वालिफाइड हैं, जो मैंने आप लोगों को क्वालिफिकेशन बताया, या तो फिर वीडियो का डिस्क्रिप्शन में जाएँ वहाँ पे लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करें, डाउनलोड करें पीडीएफ को और अच्छी तरह से पढ़ लें, उसके बाद अप्लाई करें। दोस्तों अगर आप लोग क्वालिफाइड नहीं भी हैं तो वीडियो को आगे शेयर करें, फेसबुक में हो या फिर व्हाट्सअप में है, आप लोगों को दोस्त यारी जो भी है ये लोग क्वालिफाइड हैं तो सबको शेयर करें ताकि उस वीडियो का और ये जो वैकेंसी है इसका बेनिफिट ले सके। तो मिलेंगे हम लोग जल्द ही इसी तरह से वीडियो लेके, तब तक के लिए धन्यवाद।